Hello students, welcome to mathematics by shivi. आज स्टूडेंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं relation and function के ऊपर, जिसमें ये पार्ट थ्री वीडियो है relation and function के ऊपर। पार्ट वन, पार्ट टू का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पार्ट वन और पार्ट टू में मैं आपको रिलेशन का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करवा चुकी हूँ। आज इस वीडियो के अंदर मैं function के ऊपर बात करूँगी। function का ए टू जेड जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, function क्या होता है, function कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, और ऑपरेशंस क्या होते हैं function के, composition of function, invertible function, इन सभी डिस्क टॉपिक्स के बारे में हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ ही हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स जुड़े रहें मुझसे और इस वीडियो को एंड तक ना देखे, देखना ना भूलें। साथ में बेटा अपने कॉपी और पेन को भी लेकर बैठ जाइए ताकि आप मेरे साथ में क्वेश्चंस को भी सॉल्व करते रहें और आपकी भी प्रैक्टिस साथ के साथ होती रहे। तो ज़्यादा समय ना बिताते हुए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे function के ऊपर। देखिए, function को समझने से पहले आप रिलेशन की वीडियोस को ज़रूर देख लें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पार्ट वन और पार्ट टू का। वो इसीलिए बेटा क्योंकि यहाँ पर मैं खाली function के ऊपर ही नहीं बल्कि रिलेशन और function के अंदर क्या डिफरेंस है उस कॉन्सेप्ट के बारे में भी डिस्कस करूँगी। तो वो आप बेहतरली तभी समझ पाएंगे जब आपको पता होगा कि रिलेशन क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले function के ऊपर बात करते हैं। मैथमेटिकल टर्म्स में बाद में बात करेंगे, पहले आप इसको डेली लाइफ के बेसिस पे समझिए। function क्या होता है। function को आप इस तरह से समझ सकते हैं। function क्या है कि एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर आप इनपुट डालेंगे, क्या डालेंगे, इनपुट डालेंगे और आपको आउटपुट मिलेगा। ऐसी कोई भी चीज़, ऐसी कोई भी मशीन जिसके अंदर आप इनपुट डाल रहे हैं और आपको आउटपुट मिल रहा है, वो एक function का काम कर रही है। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल देके समझाती हूँ। सपोज आपके पास बहुत सारी प्लास्टिक है, ठीक है, आपने उस प्लास्टिक को एक मशीन के अंदर डाल दिया। अब मशीन उसको एक डिफरेंट डिफरेंट तरीके की शेप दे रही है, लाइक वो एक टॉय बना सकती है और टॉयज़ में भी बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको पर्टिकुलर एक शेप के अंदर टॉय बना बना कर दे रही है। तो आपने क्या डाला था मशीन के अंदर, प्लास्टिक डाला था। प्लास्टिक आपने मशीन के अंदर डाली और आपके पास में एक प्रॉपर आउटपुट मिला, वो क्या मिला, एक टॉय मिला। ठीक है, तो एक ऐसी मशीन या ऐसा कोई भी function जिसके अंदर आप इनपुट डाल रहे हैं और आपको आउटपुट मिल रहा है, इसी को आप function बोलते हैं। ठीक है, मैथमेटिकल टर्म्स में अगर मैं बात करूं, हमने ऐसी बहुत सारी टर्म्स पढ़ी है function के ऊपर। सपोज मेरे पास यहाँ पर x की क्यूब है, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर x की वैल्यू वन रख देती हूँ, ठीक है, वन रखा तो मेरे को यहाँ पर क्या मिल जाएगा, x की वैल्यू वन रखने पे वन की क्यूब यानी कि वन मिल गया। ठीक है, अगर मैंने x की वैल्यू को टू रख दिया तो मेरे पास टू की क्यूब यानी कि एट मिल गया। अगर मैंने x की वैल्यू थ्री रखी तो ये हो जाएगा थ्री की क्यूब।
ट्वेंटी सेवन मिल गया। तो यहाँ पर जो मैं इनपुट डाल रही हूँ, ये जो वन टू थ्री है ना, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनपुट हो जाएगा। और मुझे क्या मिल रहा है, वन एट और ट्वेंटी सेवन, ये क्या हो जाएगा, इसका आउटपुट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर x क्या है, x एक टर्म है जिसमें हम इनपुट डाल रहे हैं, वन टू थ्री फोर इनफाइनाइट तक वैल्यूज पुट करते जाएंगे और हमें उसका क्यूब निकालने पर जो भी वैल्यू मिलेंगी वो उसका क्या हो जाएगा, आउटपुट हो जाएगा। समझ में आया आपको ये कॉन्सेप्ट? अब बात करते हैं relation and function के ऊपर, function टॉपिक के ऊपर। चलिए, बेसिकली रिलेशन क्या होता है बेटा? रिलेशन मैंने आपको बार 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 समझाया है। बहुत ही सिंपल वर्ड में अगर रिलेशन की डेफिनेशन की बात करें तो cartesianproducts का सबसेट रिलेशन कहलाता है। या इन अनदर वर्ड्स अगर हम मैपिंग के रूप में इसकी बात करें, अगर हमारे पास कोई भी दो नॉन एम्प्टी सेट होते हैं, मैं अभी यहाँ पर रिलेशन के बारे में बात कर रही हूँ, किसके बारे में बात कर रही हूँ, रिलेशन के बारे में। जब हमारे पास कोई भी दो नॉन एम्प्टी सेट होते हैं ए और बी, ठीक है, और उसके अंदर जितने भी हमारे पास में एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, सपोज यहाँ पे वन टू थ्री है, यहाँ पर फोर फाइव सिक्स ले लिया, तो जितने भी ए के एलिमेंट होते हैं उनके बी के एलिमेंट के साथ में कोई ना कोई इमेज बन रही होती है। ज़रूरी नहीं है वो हर एक एलिमेंट की इमेज बने, और हर एक एलिमेंट के लिए ये भी ज़रूरी नहीं है कि वो एक से ही इमेज बनाएगा, वो एक से ज़्यादा के साथ में भी बना सकता है। लेकिन function में ऐसा नहीं होता। Function में थोड़ा सा अपोजिट हो जाता है। थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि अगर हमारे पास में कोई भी दो नॉन एम्प्टी सेट हैं ए और बी, क्लियर, तो function क्या होगा कि जितने भी एलिमेंट ए हैं, ठीक है, जितने भी ए के एलिमेंट हैं उनके पास सेट बी में एक इमेज जरूर होनी चाहिए। सपोज आपको मैं इसको एक एग्जाम्पल के ज़रिए समझाती हूँ। यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा है टू थ्री फोर, सेट ए के एलिमेंट है तो लिख लेते हैं यहाँ पर टू थ्री फोर, ये सेट ए के एलिमेंट है। बी के एलिमेंट क्या क्या दिए हैं, थ्री फोर फाइव दिए हैं, थ्री फोर फाइव यहाँ लिख लेते हैं। Find F one, F, F one and F two are two subsets of A cross B. हमें यहाँ पर बताना है कि ये जो function एफ वन दी है हमें और ये जो function एफ टू दी है, क्या ये इसको सेटिस्फाई कर पा रही है? तो चेक कर लेते हैं। एफ वन के लिए कंडीशन दी है टू थ्री, तो टू का थ्री के साथ में कॉम्बिनेशन है यहाँ पे, ठीक है, टू किसकी, सॉरी इमेज बोलेंगे यहाँ पर, टू की इमेज क्या है यहाँ पर थ्री है, थ्री की क्या है फोर है, और फोर का क्या है फाइव है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि जितने भी हमारे पास एलिमेंट ए हैं उनका एलिमेंट बी के साथ में एक ना एक इमेज जरूर बन रहा है। इसी को function बोलते हैं कि जितने भी एलिमेंट ए के अंदर हैं उनकी इमेज होनी चाहिए सेट बी के अंदर।
ऐसा कोई भी एलिमेंट लेफ्ट नहीं होना चाहिए जिसकी इमेज ना बन रही हो। समझ में आया आपको? ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं होना चाहिए जिसकी इमेज बी के अंदर ना बन रही हो, उसी को हम फंक्शन कहते हैं। तो यहाँ पर सारे के सारे एलिमेंट्स की सेट बी के अंदर इमेज है, इसका मतलब एफ वन जो है ये सेटिस्फाई कर रहा है फंक्शन को। ओके, सेकंड पॉइंट पे डिस्कस करते हैं एफ टू पे। एफ टू के लिए यहाँ पर इसको दूसरे कलर से देख लेते हैं। आ, ये देखिए F two two three, okay two three हमारे पास है, टू फोर टू फोर हो गया ये, थ्री फोर थ्री फोर हो गया ये, फोर फाइव। अब देखिए बेटा एफ टू जो है यहाँ पर ये फंक्शन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि एफ टू क्यों नहीं करेगा, यहाँ पे यहाँ पर टू की इमेज थ्री के साथ भी बन रही है और यहाँ पर टू की इमेज फोर के साथ भी बन रही है। ठीक है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं F two is not a function from A to B since two does not, since two belongs to A has two images three and four, क्योंकि यहाँ पर टू की इमेज क्या है, थ्री भी बन रही है और टू की इमेज फोर भी बन रही है। यहाँ पर हम क्लियर बोल रहे हैं फंक्शन के लिए कि हर एक एलिमेंट के पास one and only one image होनी चाहिए। क्या बोल रहे हैं हम यहाँ पर कि केवल one and only one image होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो एक से ज़्यादा इमेज हो गई है एफ टू के लिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे डेफिनेशन में मेंशन किया है one and only one image, but यहाँ पर टू के साथ में थ्री की इमेज भी बन रही है, टू के साथ फोर की इमेज भी बन रही है, जो कि पॉसिबल नहीं है फंक्शन के लिए। तो ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, सो ये फंक्शन नहीं है। क्लियर? दोबारा से समझ लीजिए बाय डेफिनेशन बेटा एग्जाम्पल को। अगर आपके पास में सेट ए के सारे के सारे एलिमेंट सेट बी के अंदर एक इमेज बना रहे हैं और वो भी सिंगल इमेज बनाते हुए होने चाहिए, केवल और केवल हर एलिमेंट की एक इमेज बननी चाहिए, तो ही वो फंक्शन कहलाएगा। ठीक है, अभी हम बात करते हैं बेसिकली रिलेशन और फंक्शन में डिफरेंस क्या होता है। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है कि cartesianproducts का सबसेट कहलाता है आपका रिलेशन। ठीक है, अब ये सपोज हमारे पास यहाँ पर सेट ए है और ये सेट बी है, तो यहाँ पर आर डिफाइन कर रहा है इसके रिलेशन को। फंक्शन की बात करें, यहाँ पर सेट ए है, यहाँ सेट बी है, ये एफ डिफाइन कर रहा है फंक्शन को। अब इसको एक एग्जाम उसके मैप के जरिए समझ लेते हैं, मैप के जरिए समझाते हैं आपको। हमारे पास ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस। अगर आपके पास में आ, कोई भी वर्टिकल लाइन खींची जाए, ठीक है, अगर आपके सामने वाई एक्सिस के होते हुए वाई एक्सिस से आ, कोई भी वर्टिकल लाइन खींची जाए और वो एक से ज़्यादा पॉइंट्स पर कट कर रही है, तो वो क्या कहलाएगा आपका रिलेशन कहलाएगा। ये वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग वर्टिकल लाइन है, ठीक है, वाई एक्सिस के तो यहाँ पर ये जो पॉइंट्स हैं ये यहाँ पर भी कट कर रहा है और ये यहाँ पर भी मिल रहा है, यानी कि इसकी जो इमेजेस है वो दो बन रही है, एक इमेज इसकी यहाँ इस पॉइंट पर आ रही है और एक इमेज इसकी इस पॉइंट पर आ रही है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये रिलेशन हो जाएगा, क्योंकि function के अंदर हर एक एलिमेंट की केवल एक ही इमेज होनी चाहिए, तो ये रिलेशन हो गया। अगर आपके पास में कोई भी सेट ए है और उसके पास केवल हर एक एलिमेंट के पास एक ही इमेज बन रही है, तो वो क्या कहलाएगा, आपका function कहलाएगा। अब इसको समझते हैं मैपिंग के ज़रिए। ये आपकी एक्स एक्सिस है यहाँ पर, ये आपकी वाई एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर वाई एक्सिस के वर्टिकल लाइन खींची गई है, ठीक है। कोई भी पॉइंट ऐसा जो कि आपको वाई, यहाँ पर, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो पॉइंट है ये केवल एक ही पॉइंट पर कट कर पा रहा है इसको, ठीक है, एक ही पॉइंट पर मिल रहा है। तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, इसके पास केवल और केवल एक ही इमेज है, इसके एलिमेंट के पास एक ही इमेज है, इसका मतलब ये क्या कहलाएगा, ये यहाँ पे function कहलाएगा। अगर एलिमेंट के पास दो इमेज होंगी, जैसे यहाँ पर दो इमेज बनी, एक इमेज ये, एक इमेज ये बनी, तो ये क्या कहलाएगा, रिलेशन कहलाएगा। और अगर एक ही इमेज है तो वो क्या कहलाएगा, आपका function कहलाएगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। रिलेशन और function में डिफरेंस मैपिंग के जरिए समझते हैं। Some element of A which are not related to any element of B. देखिए रिलेशन में क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है जितने एलिमेंट ए के अंदर मौजूद हैं उनकी बी के अंदर इमेज बननी ही बननी चाहिए। ऐसे बहुत बार एलिमेंट्स होते हैं जिनकी इमेज बी के अंदर नहीं बन पाती है। जैसे आप इस एग्जाम्पल में समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो थ्री है, थ्री की कोई भी इमेज बी के अंदर नहीं है, ठीक है। और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, सपोज यहाँ पर दिया है वन टू थ्री और यहाँ पर दिया है इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर एक एलिमेंट की एक ही इमेज होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन की इमेज हो गई ट्वेल्व, टू की भी इमेज हो गई यहाँ पर ट्वेल्व और थ्री की इमेज हो गई यहाँ पे थर्टीन। तो यहाँ पर जो इमेज होगी वो एक से ज़्यादा एलिमेंट की भी हो सकती है। तो ये डिफरेंस है रिलेशन के लिए। function की बात करें तो function में बार बार बोल रहे हैं कि हर एक एलिमेंट के पास कंपलसरी एक इमेज होनी चाहिए, ऐसा कोई भी एलिमेंट लेफ्ट नहीं रह सकता जिसके पास इमेज ना हो, और एक से ज़्यादा इमेज नहीं हो सकती है। ओके, तो क्या है यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं, यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स लिखा है, तो जितने भी एलिमेंट्स ए के अंदर हैं उनकी बी के अंदर कोई ना कोई इमेज ज़रूर है, है ना। ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है जिसकी बी के अंदर इमेज ना हो। ओके, सेकेंडली चीज़ कि यहाँ पर जितने भी एलिमेंट हैं उनकी one and only one image बन रही है, हर एक एलिमेंट की one and only one image है। तो बेसिकली ये डिफरेंस है relation and function में। अब मैंने आपको ये मैपिंग के ज़रिए भी समझा दिया, बाय डेफिनेशन भी समझा दिया और ग्राफ के ज़रिए भी समझा दिया। ओके, आगे बढ़ते हैं बेटा। अब बात करेंगे कि types of functions क्या होता है। देखिए अगर आपको कहीं पर भी कुछ भी डाउट आ रहा है स्टूडेंट्स तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। मैं नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से या लाइव आकर आपके क्वेश्चंस का आंसर डेफिनेटली दूंगी। आपने नोटिस भी किया होगा हमेशा आपको टाइम टू टाइम टाइम आपके कमेंट्स का आंसर भी मिलता है।
और प्लीज़ स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियोस समझ में आ रही हों, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हों, तो वीडियोस को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि मैं जितनी भी वीडियोस डालती हूँ टाइम टू टाइम आपको उसकी अपडेट मिल सके और आप मेरे साथ में K V S, N V S, D triple S B, P G T, T G T के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अपने मुकाम तक पहुँच सकें और आप भी अपना सिलेक्शन पा सकें। मैं यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करवाऊंगी, एक एक कॉन्सेप्ट जो भी पीजीटी का पूरा कंप्लीट syllabus है कवर करवाऊंगी, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको मेरे साथ जुड़ा रहना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, types of functions पे बात करते हैं। देखिए ये जो function होती है ना, functions बेसिकली आपकी चार टाइप की होती है, ठीक है। फर्स्ट बात करेंगे हम यहाँ पे वन वन function, जिसको हम इंजेक्शन भी बोलते हैं। सेकंड बात करेंगे मैनी वन function की। थर्ड बात करेंगे ऑन टू function, जिसको सर्जेक्शन भी बोलते हैं। और फिर बात करेंगे into function and one one and onto function, जिसको बाइजेक्शन बोलते हैं। बेसिकली होता तो ये तीन ही तरीके का है functions आपका, इंजेक्शन, सर्जेक्शन एंड बाइजेक्शन, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट एक एक टॉपिक पे डिस्कस करते हैं। चलिए, वन वन function जिसको हम इंजेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है, नाम से ध्यान रखिएगा, आपको एग्जाम में वन वन function भी लिखा मिल सकता है और इंजेक्शन वर्ड भी लिखा हुआ मिल सकता है। इंजेक्शन मतलब वन वन function की बात हो रही है। ओके, वन वन function क्या होता है? अगर आपके पास कोई भी function की मैपिंग कैसे दी है, ए function की मैपिंग दी है A to B is said to be injection if different elements of A have different image in B. यहाँ पर ये ये कह रहा है कि अगर आपके पास कोई भी एक सेट ए है, नॉन एम्प्टी सेट ए, और एक आपके पास में नॉन एम्प्टी सेट बी है, तो यहाँ पर जितने भी एलिमेंट्स ए के अंदर हैं उनकी एक डिफरेंट एलिमेंट्स के साथ में इमेज होनी चाहिए बी में। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे वन की इमेज क्या है, ए है, टू की इमेज क्या है, यहाँ पर डी है, थ्री की इमेज क्या है, बी। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई भी एलिमेंट लेफ्ट नहीं है जिसकी इमेज ना हो। वही function होता है कि हर एक एलिमेंट के पास अपनी एक इमेज होनी चाहिए, ओके। लेकिन वन वन function की कंडीशन ये है कि हर एक एलिमेंट के पास में अपनी एक डिफरेंट इमेज होनी चाहिए, कोई भी function बिना इमेज के नहीं होना चाहिए। और इसको हम क्या बोलते हैं, इनपुट भी बोलते हैं या फिर एलिमेंट्स भी बोलते हैं, एलिमेंट ऑफ एक्स बोलते हैं, ठीक है। और इनको हम क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं। मैंने बताया था ना कि function क्या होता है, आप इनपुट डालेंगे और आपको क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा। तो ये क्या हो जाएंगे, ए के एलिमेंट्स, इनको हम इनपुट बोलते हैं, और जो बी के एलिमेंट्स होते हैं उनको हम आउटपुट बोलते हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, if x equals to y then f x equals to f y is one one, f x equals to y and f. देखिए यहाँ पर को हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि यहाँ पर एक्स इक्वल्स टू अगर वाई हो जाता है, suppose x equals to y हो जाता है, then f x equals to f y होगा, और क्या ये वन वन है? ओके, ये आपकी यहाँ पर एक्स एक्सिस है, ये हो गई आपकी y axis. X equals to y का मतलब क्या है कि ये जो आपकी लाइन जाएगी वो कुछ इस टाइप से जाएगी, यहाँ से कट होते हुए, क्योंकि एफ एक्स का मतलब क्या हो गया, एफ एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा वाई के, और एफ वाई का मतलब क्या हो गया, एफ वाई इक्वल्स टू हो जाएगा एक्स के। सपोज एक्स की वैल्यू यहाँ पे वन है तो वाई की वैल्यू ऑब्वियसली वन हो जाएगी, ठीक है। एक्स की वैल्यू टू है तो वाई की वैल्यू ऑब्वियसली टू हो जाएगी। ऐसे ही अगर हम बात करें यहाँ पर एफ वाई की, एफ वाई की वैल्यू अगर वन है, function एफ वाई जो है वो वन है, तो एक्स कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा तो ये टू हो जाएगा, तो one one two two three three, इस तरीके से हमारे पास में एलिमेंट्स निकल के आएंगे। तो वन वन यहाँ होगा, टू टू यहाँ होगा, थ्री थ्री यहाँ होगा। ऐसे माइनस में एलिमेंट होंगे तो माइनस वन माइनस वन इधर होगा, माइनस टू माइनस टू इधर होगा, माइनस थ्री माइनस थ्री इधर होगा, ठीक है। तो जो बेसिकली लाइन होगी वो आपके कहाँ कट करेगी, वो ये होगी जो लाइन आपको कट करती हुई मिलेगी, ठीक है, ये लाइन होगी। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ये केवल इसको एक ही पॉइंट पर कट करती हुई जा रही है, तो इसका मतलब ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है, F x equals to F Y बिल्कुल होगा, F x equals to F Y होगा, और ये वन वन भी होगा, क्योंकि यहाँ पर हर एक एलिमेंट के पास में अपनी एक इमेज होनी चाहिए और वो यहाँ पर बन रही है। So that is one one function. आगे बढ़ते हैं, मैनी वन function की बात करें। मैनी वन function क्या होता है बेटा, कि जितने भी एलिमेंट्स आपके पास ए के अंदर हैं उनके पास हर, हर एक एलिमेंट के पास अपनी एक इमेज जरूर होनी चाहिए। बट ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक एलिमेंट की जो इमेज है वो डिफरेंट डिफरेंट होनी चाहिए। एक एलिमेंट के पास में एक से मतलब, जो इमेज है वो एक ही, एक से ज़्यादा एलिमेंट की भी हो सकती है। जैसे अगर हम यहाँ पर बात करें वन टू थ्री, यहाँ पर ए के तीनों एलिमेंट के पास में अपनी एक इमेज है, लेकिन टू और थ्री इन दोनों की इमेज क्या है, यहाँ पर बी है, है ना। तो ऐसा ज़रूरी नहीं होता मैनी वन function के लिए कि हर एक एलिमेंट के पास अपनी डिफरेंट डिफरेंट इमेज हो, एक से ज़्यादा functions के पास में एक ही इमेज भी हो सकती है, ठीक है, मैनी वन function. और ध्यान रखिएगा जितनी भी ये ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स होती है ना, जितनी भी ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स होती हैं वो सारी आपकी मैनी वन function कहलाती हैं। जैसे ग्राफिकली आप यहाँ पर समझ सकते हैं y equals to sine x, यहाँ पर मैंने आपको इसका ग्राफिकली डायग्राम भी बना के दिखाया है। y equals to sine x क्या है, यहाँ पर मैनी वन function है, ठीक है। मैनी वन function कैसे है, ये आपकी यहाँ पर एक्स एक्सिस है, ये आपकी यहाँ पर वाई एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर जब आप साइन एक्स को आ, का ग्राफिकली डिजाइन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये दो पॉइंट्स पे हिट कर रहा है, एक ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर एक ही एलिमेंट की एक से ज़्यादा इमेजेस भी बनी हुई है। So that is many one function. आगे बढ़ते हैं, ऑन टू function यानी कि सर्जेक्टिव की बात करते हैं। देखिए पहले मैंने आपको पढ़ाया था one one function, one one function का मतलब क्या हो गया, इंजेक्टिव, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप नाम। अब आ रहा है onto function. Onto function को हम सर्जेक्टिव भी बोलते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे one one and onto, उसको वन वन भी बोलते हैं और ऑन टू भी बोलते हैं, प्लस लगा देते हैं one one plus onto function. One one plus onto function को हम बोलते हैं बाइजेक्शन फंक्शन। तो ये नाम आपको पता होने चाहिए। वन वन फंक्शन यानी injectivefunction भी बोलते हैं, ऑन टू फंक्शन यानी surjectivefunction भी बोलते हैं, one one and onto function bijection function बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ऑन टू फंक्शन जिसमें हम surjectivefunction की बात कर रहे हैं, surjectivefunction क्या होती है? देखिए surjectivefunction जो होती है वन वन फंक्शन भी हो सकती है और मैनी वन फंक्शन भी हो सकती है। मैंने अभी आपको पढ़ाया वन वन फंक्शन क्या होता है कि हर एक एलिमेंट सेट ए के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनके पास डिफरेंट डिफरेंट इमेज होनी चाहिए। देख सकते हैं आप यहाँ पर हर एक एलिमेंट के पास डिफरेंट डिफरेंट इमेज है। और मैनी वन फंक्शन क्या होता है कि सेट ए के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनकी एक से ज़्यादा इमेज भी हो सकती है। जैसे यहाँ पर टू और फोर की इमेज क्या आ रही है, बी आ रही है। तो ऐसी फंक्शंस क्या कहलाती है, मैनी वन फंक्शन कहलाती हैं। तो बेसिकली नॉर्मल सी लैंग्वेज में हम ये कह सकते हैं कि ऐसी फंक्शंस जो वन वन भी है और मैनी वन भी है वो सब क्या कहलाती है, ऑन टू फंक्शन कहलाती है। तो अब फंक्शन <clears throat> मतलब function A to B is onto if for each B belongs to capital B and A belongs to capital A. मतलब जितने भी ये, जो बी है, स्मॉल बी है, ये सेट बी, बी का एलिमेंट है और स्मॉल ए जो है वो सेट ए का एलिमेंट है, such that F A equals to में हो जाएगा बी के बराबर। ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन हो जाएगी। क्लियर आपको ऑन टू फंक्शन क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, इनटू फंक्शन की बात करते हैं। A function f A to B is into if there exist at least one element in B having no pre image in B. देखिए अब बात करेंगे थोड़ा सा अपोजिट में। ऑन टू फंक्शन को uh, एक बार दोबारा से समझते हैं। ऑन टू फंक्शन के लिए एक कंडीशन ये होती है कि जितने भी हमारे पास बी के अंदर एलिमेंट हैं, मतलब ये है हमारा set A, set B, clear. देखिए हम अभी तक बात कर रहे थे one one function many one function के अंदर सेट ए के ऊपर कि सेट ए के जितने भी एलिमेंट हैं भाई उनके पास में एक इमेज होनी चाहिए सेट बी के अंदर, कंपलसरी होनी चाहिए। ठीक है, वो एक के साथ भी हो सकती है और एक से ज़्यादा भी हो सकती है। एक के साथ होगी तो वो वन वन होगी और अगर एक से ज़्यादा के साथ हो रही है तो मैनी वन हो जाएगी। लेकिन ऑन टू फंक्शन ये कहता है कि सेट बी के अंदर, सेट बी के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी एक इमेज जरूर होनी चाहिए ए के साथ में। यहाँ पर अपोजिट हो जाता है, यहाँ पर एक भी एलिमेंट आपको सेट बी में ऐसा लेफ्ट नहीं होना चाहिए जिसका सेट ए के साथ में इमेज ना बन रहा हो। यहाँ पर आप नोटिस कीजिए कि ए बी सी डी के अंदर जितने भी एलिमेंट्स दिए हैं उनकी सेट ए के साथ में इमेज जरूर बन रही है। देखिए ए की वन के साथ बन रही है, बी की बन रही है थ्री के साथ में, सी की बन रही है टू के साथ में, डी की बन रही है फोर के साथ में। एक भी एलिमेंट बी के अंदर लेफ्ट नहीं है जिसकी इमेज सेट के साथ में ना हो।
ऐसे ही आप यहाँ पर देखिए मैनी वन फंक्शन में, मैनी वन फंक्शन में भी ए बी सी की वन टू थ्री फोर के साथ में इमेज जरूर बन रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि ऑन टू फंक्शन जो होती है वो अपोजिट हो जाती है वन वन फंक्शन और मैनी वन फंक्शन की, क्योंकि one one function many one function में हमारा पूरा फोकस किधर होता है, सेट ए के ऊपर। सेट ए के हर एक एलिमेंट की इमेज होनी चाहिए। लेकिन ऑन टू फंक्शन में हमारा पूरा फोकस होता है सेट बी के ऊपर कि सेट बी कहीं कोई भी एलिमेंट लेफ्ट नहीं होना चाहिए। और ऑन टू फंक्शन जो होती है वो वन वन भी हो सकती है, मैनी वन भी हो सकती है, मतलब जरूरी नहीं है कि वो एक ही इमेज के साथ में बने, वो एक से ज़्यादा के साथ भी बन सकती है। क्लियर स्टूडेंट्स, ध्यान रखिएगा वन वन फंक्शन में हम फोकस करेंगे सेट ए के ऊपर, मैनी वन में फोकस करेंगे सेट ए के ऊपर, बट ऑन टू फंक्शन के लिए हम फोकस करेंगे सेट बी के ऊपर, कोई भी एलिमेंट हमारा लेफ्ट नहीं होना चाहिए। ओके, आगे बात करते हैं इनटू फंक्शन की। इनटू फंक्शन को समझिए कि यहाँ पर जो आपका ये सेट बी होता है, ये सेट बी है, ये आपका सेट ए है। सेट बी में केवल एक एलिमेंट ऐसा बचना चाहिए जिसकी कोई प्री इमेज नहीं होती है ए के साथ में। ठीक है, देखिए डेफिनेशन में भी लिखा है there exist at least one element in B having no pre image in B. यहाँ पर केवल और केवल ई एक ऐसा एलिमेंट बचा है जिसकी कोई भी प्री इमेज नहीं है ए के साथ में, that is called into function. आगे बढ़ते हैं, one one and onto function, जिसको बाइजेक्शन फंक्शन भी बोलते हैं, अभी मैंने आपको पहले ही बताया। बाइजेक्शन फंक्शन क्या होती है, मतलब अगर आपकी कोई फंक्शन इंजेक्शन यानी कि वन वन, इंजेक्टिव बोलते हैं जिसको, इंजेक्टिव, और ऑन टू फंक्शन जिसको सर्जेक्टिव बोलते हैं, मतलब अगर आपकी कोई फंक्शन इंजेक्टिव भी है प्लस सर्जेक्टिव भी है तो वो आपकी बाइजेक्शन फंक्शन भी कहलाएगी। यानी अगर कोई फंक्शन वन वन भी है और ऑन टू भी है तो वो क्या कहलाएगी, बाइजेक्शन कहलाएगी। ओके, अब वन वन की कंडीशन क्या आती बेटा, वन वन कहता है कि जितने भी सेट ए के एलिमेंट हैं उनके पास अपनी एक डिफरेंट डिफरेंट इमेज होनी चाहिए सेट बी के अंदर। तो आप देख सकते हैं वन टू थ्री के फोर के पास में डिफरेंट डिफरेंट इमेज है सेट बी के अंदर। ये डायग्राम देख के आपको अच्छे से समझ में आ रहा है यहाँ पे मैपिंग जो है। ओके, ऑन टू फंक्शन क्या कहता है, ऑन टू फंक्शन कहता है भाई सेट बी के अंदर जितने भी एलिमेंट है ना उनकी एक प्री इमेज होनी चाहिए सेट ए के अंदर। ऐसा कोई भी एलिमेंट लेफ्ट नहीं रहना चाहिए सेट बी के अंदर जिसके पास इमेज ना हो। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर सेट बी के अंदर ए बी सी डी सबके पास में वन टू थ्री फोर कहीं ना कहीं किसी हर एक एलिमेंट के पास अपनी एक इमेज भी है और प्री इमेज भी है। तो इसका मतलब ये वन वन फंक्शन भी है और ये ऑन टू फंक्शन भी है। क्लियर? तो ऐसी फंक्शन जो वन वन है और ऑन टू भी है वो क्या कहलाएंगी, आपकी बाइजेक्शन फंक्शन कहलाएंगी। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल देखिए क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, बहुत ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर दिया है proof that function N to N, N क्या होता है बेटा, नेचुरल नंबर्स होते हैं, is given by f x equals to two x is one one but not onto. हमें बताना है कि ये जो फंक्शन है ये वन वन तो है बट ये ऑन टू नहीं है, ठीक है। ये फंक्शन कैसी है, वन वन है बट ऑन टू नहीं है, तो प्रूफ करते हैं इस बात को। देखिए मैपिंग क्या होती है हमारे पास में, एक्स टू वाई, ओके। यहाँ पर बात हो रही है वन वन फंक्शन के लिए, तो हमने कोई भी दो फंक्शन ले लेते हैं। सपोज हमने ले लिया यहाँ पे दो एलिमेंट ले लिए एक्स वन और एक्स टू, और एक्स वन और एक्स टू जो है वो बिलोंग कर रहे हैं एक्स को, यानी कि सेट यहाँ पर जो एक्स का मतलब है, यहाँ पर मैं एक्स को डिफाइन कर रही हूँ सेट ए से। आप यहाँ पे ए भी ले सकते हैं, एफ ए टू बी भी लिख सकते हैं या एफ एक्स टू वाई भी लिख सकते हैं, ठीक है, कंफ्यूज होने की बात नहीं है। एक्स वन एक्स टू जो है वो एलिमेंट है किसके, सेट एक्स के, क्लियर। तो इसका मतलब मैं कह सकती हूँ कि f x one equals to होगा एफ एक्स टू के और एक्स वन इक्वल्स टू हो जाएगा एक्स टू के। ये चीज़ हमें यहाँ पर प्रूफ करनी है, क्वेश्चन में दिया है, हमें ये चीज़ प्रूफ करनी है। कैसे करेंगे, तो अगर f x one equals to है एफ एक्स टू के, if f x one equals to है एफ एक्स टू के, तो एफ एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में क्या दी है हमें, यहाँ पे टू एक्स दी है, यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स वन और ये हो जाएगा टू एक्स टू। यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, x one equals to x two. ये चीज़ यहाँ पर प्रूफ हो गई। इसका मतलब ये एक वन वन फंक्शन है। यहाँ पर हम कह सकते हैं so it is one one function. Onto function के लिए क्या होता है, ऑन टू फंक्शन के लिए मैपिंग होती है x to y, for every small y belong करना चाहिए कैपिटल वाई को, then they exist, then they exist small x belongs to capital X. यही कंडीशन होती है आपके लिए वन ऑन टू फंक्शन के लिए। ओके, सेटिस्फाई करके देखते हैं। एफ एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा वाई के, तो एफ एक्स की वैल्यू क्या दी है, two x equals to y दी है। ओके, अगर हम यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वाई बाई टू आ जाएगा। और ये x equals to y by two कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता है। देखिए यहाँ पर x one equals to x two आया, तो अगर आप एक्स की वैल्यू लेते हैं यहाँ पे वन, तो वन इक्वल्स टू वन हो जाएगा, टू लेते हैं तो टू इक्वल्स टू टू हो जाएगा, थ्री लेंगे तो थ्री इक्वल्स टू थ्री हो जाएगा, और वन टू थ्री फोर ये सब क्या है, नेचुरल नंबर है। और यहाँ पर हमें स्टार्टिंग में ही बोला है कि नंबर कैसा होना चाहिए, नेचुरल नंबर होना चाहिए, तो इसका मतलब वन वन function तो सेटिस्फाई कर रही थी। बट अगर मैं यहाँ पर नेचुरल नंबर की बात करूँ, सपोज मैंने यहाँ पर x की वैल्यू ले ली, यहाँ पर मैंने वन, ठीक है, सॉरी y की वैल्यू अगर मैंने यहाँ पर ले ली वन, तो ये कितना हो जाएगा, x की वैल्यू वन बाई टू हो जाएगा। सपोज हम ले लेते हैं यहाँ पर y की वैल्यू टू, तो ये कितना हो जाएगा, x equals to two by two, यानी कि ये तो नेचुरल नंबर आ गया, but x equals to one by two तो नेचुरल नंबर नहीं है। इसका मतलब हर एक एलिमेंट नेचुरल नंबर वाली कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है, जबकि सारे नंबर कैसे होने चाहिए, नेचुरल नंबर होने चाहिए। इसका मतलब it is not on to, ये ऑन टू function नहीं है। क्लियर स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं composition ऑफ functions क्या होता है। बहुत ध्यान से समझिए, composition ऑफ function बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हमारे पास, अभी तक हम बात कर रहे थे दो नॉन एम्प्टी सेट्स की, अगर हमारे पास दो की जगह तीन नॉन एम्प्टी सेट्स हैं या तीन से ज़्यादा नॉन एम्प्टी सेट्स हैं, ठीक है, यहाँ पर मैं बात करूँगी पहले तीन नॉन एम्प्टी सेट्स की। हमारे पास तीन नॉन एम्प्टी सेट हैं, ए बी एंड सी, ठीक है। तो उनके बीच की जो मैपिंग है वो कैसी होगी, उनका composition कैसे होगा। composition देखिए कैसे होगा। यहाँ पे, यहाँ पर हमारे पास एक मैपिंग है, सॉरी एक सेट है ए, एक सेट है बी, एक सेट है यहाँ पे हमारे पास सी। हमने ले लिया कि यहाँ पे ए के साथ में बी की जो मैपिंग है, जो function है, वो हमने उसको एफ से डिफाइन किया है। बी का सी के साथ जो है उसको हमने जी से डिफाइन किया है, और ए का सी के साथ में जो होगा वो हो जाएगा जी ओ एफ। क्लियर? अब अगर ए के अंदर सेट ए है और बी के अंदर है set y equals to F x हो जाएगा, और जी के अंदर जो हो जाएगा उसको हम, मतलब ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड हो गया। यहाँ पर हम ए और बी के बीच में निकाल रहे हैं तो हम ले लेंगे y equals to F x, और जब हम बी का सी के साथ में निकाल रहे हैं तो हम ले लेंगे जी एफ एक्स, ठीक है। और ए का सी के साथ में क्या निकालेंगे हम, जी ओ एफ। जी ओ एफ का मतलब क्या हो गया, जी और अंदर हो जाएगा एफ एक्स। अब आप इसको बेहतरली समझ पाएंगे एक एग्जाम्पल के जरिए। देखिए यहाँ पर हमारे पास में दिया है let f equals to f की, uh, यानी कि हम यहाँ पे कह सकते हैं f A to B. F A to B के अंदर जो हमें दिया है, ए के एलिमेंट्स दिए हैं वन टू थ्री और बी के एलिमेंट दिए हैं हमारे पास फोर फाइव सिक्स, ठीक है। ऐसे ही जी, जी का मतलब क्या हो गया यहाँ पे बी टू सी, तो बी के एलिमेंट क्या हो गए फोर फाइव सिक्स और जी के सी के एलिमेंट्स हो गए three four. Is given by f equals to this one, मतलब ये एलिमेंट्स दिए हैं और जी के एलिमेंट्स ये दिए हैं। फाइंड करना है हमें जी ओ एफ। जी ओ एफ का मतलब क्या होता है बेटा, जी ओ एफ का मतलब हो गया कि जी बाहर लेंगे और अंदर लेंगे हम function एफ एक्स को, कि पहले हम function एफ एक्स को सॉल्व करेंगे, उसके बाद जो आएगा हम जी एक्स सॉल्व करेंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं तब आपको अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा।
देखिए सबसे पहले हमें जो जो एलिमेंट्स यहाँ पर गिवन हैं हम उसको बना लेते हैं एक टेबल के ज़रिए, मैपिंग के ज़रिए। ये हो गए आपके वन टू थ्री, यानी ये हैं आपके सेट ए के एलिमेंट्स। फोर फाइव सिक्स, यानी ये हो गए आपके सेट बी के एलिमेंट। और सी के एलिमेंट्स क्या दिए हैं आपको, थ्री एंड फोर, ये हो गए आपके सेट सी के एलिमेंट्स। ओके, हमें यहाँ पर निकालना है G O F X. G O F X का मतलब क्या हो गया, जी और function एफ एक्स अंदर। ओके, तो सबसे पहले जी एफ एक्स निकालने के लिए, मतलब अगर मैं बात करूँ जी ओ एफ यानी कि जी function एफ एक्स की बात करूँ मैं अगर यहाँ पर, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर निकालूंगी जी function एफ वन। अगर मैं एफ वन की बात करूँ तो इसका मतलब ये क्या है, एफ वन यानी हो गया यहाँ पे जी फाइव, यहाँ पर क्या दिया है वन का फाइव के साथ में, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव आ जाएगी। ओके, अगर मैं बात करूं यहाँ पर जी एफ टू की, जी एफ टू की वैल्यू यहाँ पर क्या दी है, फोर दी है क्वेश्चन में, ये दिया है हमें यहाँ पर four. Okay, G F three, अगर मैं बात करूं function थ्री की तो function थ्री का क्या दिया है यहाँ पे, सिक्स दिया है इमेज, तो यहाँ पर आ गया सिक्स। ठीक है, अगर मैं बात करूं ये function एफ वन कितना दिया था क्वेश्चन के अंदर, फाइव दिया था, वन और फाइव। function टू की इमेज क्या दी थी यहाँ पर, फोर दी थी, तो हमने फोर लिख ली। function थ्री की इमेज दी थी यहाँ पर सिक्स, तो हमने सिक्स लिख लिया। इसका मतलब अब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं G five, G four, G six. F one की वैल्यू कितनी दी थी, फाइव दी थी, एफ टू की दी थी फोर दी थी, एफ थ्री की दी थी सिक्स दी थी, लेकिन बाहर जी भी तो है तो जी लिख लिया हमने। अब बात करते हैं हम जी फाइव की इमेज कितनी दी है, तो आप ध्यान से देखिए ऊपर क्वेश्चन में, यहाँ पर जी फाइव की इमेज क्या दी है, फोर दी है। जी फोर की कितनी दी है, फोर दी है, और जी सिक्स की इमेज क्या दी है यहाँ पर, थ्री दी है। तो इसके इसका मतलब ये हो गया कि जी ओ एफ यानी कि जी function एफ एक्स हमारे पास क्या निकल के आया है, कौन कौन से एलिमेंट्स आए हैं, वन की इमेज है फोर, टू की इमेज है यहाँ पे फोर, ठीक है, टू की इमेज क्या आई फोर, और थ्री की इमेज क्या आई है हमारे पास यहाँ पर थ्री आई है। क्लियर? तो इसका मतलब यहाँ पर जी ओ एफ एक्स हमारे पास क्या आ गया, वन फोर, टू फोर और थ्री थ्री। इस तरीके से आप तीन या फिर तीन से ज़्यादा या कह सकते हैं दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स का composition फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं invertible function. देखिए invertible function को आप इनवर्स function के जरिए भी समझ सकते हैं, ठीक है। अब function f A to B is invertible if there exist a function g B to A such that g O f equals to I A and f O g equals to I B. देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एफ एक्स एफ ओ जी की, ठीक है, एफ ओ जी का मतलब क्या हो गया, function, देखिए यहाँ पे नीचे समझिएगा, एफ ओ जी का मतलब क्या है, एफ ओ जी मतलब हो गया आई वाई के बराबर। आई वाई का मतलब क्या है कि एफ बाहर रहेगा और अंदर क्या आ जाएगा, जी वाई आ जाएगा, है ना। अगर मैं बात करूं जी ओ एफ की, जी ओ एफ का मतलब क्या हो जाएगा, आई एक्स, तो यानी कि जी बाहर आ जाएगा और अंदर क्या रहेगी, function एक्स रहेगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर जी ओ एक्स एफ की बात करूं तो function एफ एक्स को फाइंड आउट करना पड़ेगा, then हम जी एक्स फाइंड आउट कर पाएंगे। ऐसे ही अगर मैं एफ ओ जी की बात करूँ तो पहले हम यहाँ पर जी वाई को फाइंड आउट कर पाएंगे और जी वाई की फाइंड आउट करने के बाद में पहले हम यहाँ पे जी वाई फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद में फिर हम यहाँ पे एफ वाई निकालेंगे। और अगर मैं नीचे की बात करूँ तो यहाँ पर पहले हम एफ एक्स फाइंड आउट करेंगे और उसके बाद हमें हम यहाँ पर जी एक्स निकाल पाएंगे। क्लियर? तो इस function को हम बोलते हैं invertible function, या फिर आप इसको एफ इनवर्स भी बोल सकते हैं। Such that g is called the inverse of f and denoted by f inverse। यहाँ पर g क्या होता है, इनवर्स होता है किसका, function f का, जिसको आप f इनवर्स से भी शो करते हैं। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये है कि function will be invertible if f one f is one one and onto. Invertible function केवल और केवल तब सेटिस्फाई होती है जब वो वन वन हो और जब वो ऑन टू हो। वन वन function और ऑन टू function मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ पीछे। सेकेंड पॉइंट क्या दिया है कि F O F equals to होगा आई के। देखिए यहाँ पे ना तो एफ ओ जी नहीं लिखा है, यहाँ पर लिखा है एफ ओ एफ, यानी कि यहाँ पर फर्स्ट एलिमेंट भी आपको एफ एक्स का निकालना है और सेकंड भी, तो यानी कि आपके पास में आइडेंटिटी आ जाएगी। आइडेंटिटी आपने पढ़ी है, F O F equals to identity, then F is inverse itself. F जो होगा वो अपने आप में ही इनवर्स हो जाएगा। इसको एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। यहाँ पर हमें एक एग्जाम्पल दिया है f equals to one two three और सामने दिया है फाइव, यानी कि हम कह सकते हैं ए टू बी कितना दिया है हमें, ए के एलिमेंट दिए वन टू थ्री फोर और बी के एलिमेंट दिए हमें यहाँ पे five. With F function f भी दे दिया हमें यहाँ पे, find it is invertible. Invertible find out करना है इसका, तो इन्वर्टिबल कैसे फाइंड करेंगे बेटा, हम इसको थोड़ा सा इजी करने के लिए ना, देखिए मैपिंग अगर हम बना लेते हैं किसी भी क्वेश्चन की तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, तो हम इसको तुरंत मैपिंग बनाते हैं। ठीक है, ए के एलिमेंट हमें यहाँ पे क्या दिए हैं, वन टू थ्री फोर, ये हो गए आपके ए के एलिमेंट। बी के एलिमेंट में आपको क्या दिया है यहाँ पर, बी के एलिमेंट में खाली यहाँ पर मेंशन है आपके पास फाइव। ओके, और यहाँ पे function एफ कैसे दिया है आपको, वन फाइव, मतलब वन की जो इमेज होगी वो फाइव होगी। ओके, वन की इमेज है फाइव, टू फाइव, देखिए यहाँ पे टू की भी क्या है, फाइव है, थ्री फाइव, थ्री की भी यहाँ पर फाइव है, फोर एंड फाइव, फोर की भी फाइव है यहाँ पर। ओके, अब हमने आपसे बोला कि invertible function क्या होती है। invertible function वो function होती है अगर वो वन वन भी है, और अगर वो ऑन टू भी है। invertible function होने के लिए वन वन भी होना चाहिए और ऑन टू भी होना चाहिए। अभी हमने इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैपिंग तैयार कर ली कर ली है। अब हम चेक करते हैं क्या ये वन वन function है और मैनी वन function भी है। अगर ये many one function one one function दोनों को सेटिस्फाई करती है तो इसका मतलब ये इन्वर्स function होगा, सॉरी ये एक invertible function होगा, अदरवाइज ये नहीं होगा। तो चेक करते हैं वन वन function क्या होती है बेटा। वन वन function ये कहता है कि जितने भी एलिमेंट ए के अंदर होते हैं सेट बी के अंदर उनकी एक डिफरेंट डिफरेंट इमेज होनी चाहिए। लेकिन मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि जितने भी सेट ए के अंदर एलिमेंट है उनकी डिफरेंट डिफरेंट इमेज नहीं है, सबकी इमेज एक ही है। इसका मतलब ये वन वन function नहीं है, वन वन function नहीं है। Because ऐसा क्यों है? Because every element of A has not different image in B. जितने भी have not different image in B, जितने भी एलिमेंट ए हैं उनकी बी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट इमेज नहीं है, इसका मतलब ये वन वन function नहीं है। ओके, ऑन टू function के लिए क्या होता है? ऑन टू function ये कहता है कि बी के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उनकी प्री इमेज होनी चाहिए सेट ए के साथ में, तो बिल्कुल है, बी के अंदर एक ही एलिमेंट गिवन है यहाँ पर फाइव, और बी के अंदर जो एलिमेंट फाइव है उसकी एक प्री इमेज सेट ए के हर एक एलिमेंट के साथ में है, तो बिल्कुल ये एक ऑन टू function है। तो इसका मतलब ये ऑन टू function तो है, वन वन function नहीं है, so it is not invertible function. ये इन्वर्टिबल कब होता? जब ये वन वन भी होता और ये ऑन टू function भी होता। तो क्लियर है स्टूडेंट्स कि invertible function क्या होता है, composition function क्या होता है, वन वन function यानी injectivefunction क्या होता है, ऑन टू function यानी सर्जेक्शन function क्या होता है, one one and onto function bijection क्या होता है, एंड relation and function के बीच में डिफरेंस क्या होता है। मैं आपको इस वीडियो में हर एक कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करवा चुकी हूँ। इवन then अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से पक्का आपको आंसर किए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स मैं आपको तीन वीडियो के माध्यम से सेट relation and function जो पूरा हमारा ये चैप्टर है ये कंप्लीट करा चुकी हूँ। हर एक वीडियो का लिंक आपको इस चैप्टर से रिलेटेड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चौथी वीडियो मैं इसके ऊपर बनाने वाली हूँ जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम relation and function के ऊपर जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो K V S, N V S, G triple S B, P G T, T G T में आए हुए क्वेश्चंस हैं उनके ऊपर डिस्कस करेंगे।
वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको क्वेश्चंस ही मिलने वाले हैं। तो आप ज़रूर ये तीनों वीडियोस देख के अपने सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करें सारे क्वेश्चंस के बारे में। तो तब तक के स्टूडेंट्स अपनी, तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कीजिए। मिलती हूँ।